रसीपुरम कृष्ण स्वामी अय्यर नारायण स्वामी, ये पूरा नाम था दोस्तों R.K Narayan का। इनका टाइम स्पेन था 10 अक्टूबर 1906 से 13 मई 2001 तक। ये फेमस राइटर्स राजा राव और मुल्कराज आनंद के साथ के राइटर थे, नोवेलिस्ट थे, नोवेल्स लिखा करते थे, बहुत सिंपल नोवेल्स लिखा करते थे। दोस्तों हमारे ज़्यादातर इंग्लिश राइटर्स को इंस्पिरेशन मिली थी बाहर के राइटर्स से। जैसे इनको इंस्पिरेशन मिली थी इनके अच्छे दोस्त, बहुत ही अच्छे दोस्त ग्राहम ग्रीन से। उन्होंने इनकी नोवेल्स को पब्लिश करवाने में इनकी बड़ी हेल्प की थी। उन्होंने इनको कुछ ऐसे सजेशंस दिए जिसकी वजह से इनकी नोवेल्स पब्लिश करवाने में इनको आसानी हुई। R.K Narayan की तीन कहानियों को उनकी सेमी ऑटोबायोग्राफिकल ट्रायोलॉजी बोला जाता है। अब सेमी ऑटोबायोग्राफिकल का मतलब होता है जब हम कोई कहानी लिखते हैं तो उस कहानी में ज़्यादातर हिस्सा जब हम अपने ही जीवन से उठाकर, अपनी लाइफ से उठाकर डालते हैं तो उसको सेमी ऑटोबायोग्राफिकल बोला जाता है। और हमें पता है कि R.K Narayan ज़्यादातर सेमी ऑटोबायोग्राफिकल वर्क्स लिखा करते थे। तो इनकी ट्रायोलॉजी में तीन बुक्स शामिल है, स्वामी एंड फ्रेंड्स सबसे पहली, दूसरे नंबर की द बैचलर ऑफ आर्ट्स और द इंग्लिश टीचर. इन तीनों को मैंने पढ़ा रखा है। और भी इन्होंने बहुत सारे वर्क्स लिखे हैं वैसे तो, लेकिन एक वर्क है द फाइनेंशियल एक्सपर्ट, इसका नाम नोट कर लेना। इसमें ना आप सोचोगे इसको पढ़ते वक्त कि इतनी फाइनेंस की बातें एक आर्ट्स का इंसान कैसे कर सकता है। और आपको पता है R.K Narayan की इस नोवेल को स्पेशली कॉमर्स के स्टूडेंट भी पढ़ते हैं। बाकी एक किताब जिसने इनकी लाइफ को पूरी तरीके से चेंज करके रख दिया वो थी गाइड। गाइड के लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। देवानंद ने इस पर एक फिल्म भी बनाई थी गाइड नाम से, जो कि पहले इंग्लिश में बनाई थी, वो फ्लॉप थी, और उसके बाद जो हिंदी में बनाई वो ब्लॉकबस्टर थी। उस फिल्म के लिए फिल्म फेयर अवार्ड मिला, दूसरा उसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला। अब आप उस नोवेल को पढ़ोगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी कैरेक्टर है उसके अंदर, ना। ये अपने डे टू डे लाइफ के अंदर से कैरेक्टर उठाते थे, हलवाई, चोर, बकरी वाला, बावर्ची। और इसलिए इनको एक अमेरिकन नोवेलिस्ट थे विलियम फॉकनर, उनसे कंपेयर किया जाता है, क्योंकि वो भी same day to day life में से ह्यूमर ढूंढते थे, सेम इनकी तरह। और ध्यान रखना इनकी शॉर्ट स्टोरीज को गाय डी मोपासा, जो एक फ्रेंच राइटर थे जिन्होंने द नेकलेस लिखी थी, उनकी स्टोरीज से कंपेयर किया जाता है। और क्रिटिक्स तो इनको एक रशियन राइटर थे, short story writer Anton Chekhov, उनसे कंपेयर करते हैं, बोलते हैं इंडियन एंटन चेखव। खास करके इनके दोस्त ग्राहम ग्रीन, वो मानते थे ये काफ़ी सिमिलर लिखते हैं रशियन राइटर एंटन चेखव की तरह। क्रिटिक्स ने ये नोट किया कि नारायण अपनी कहानियों में कैरेक्टर्स का डिस्क्रिप्शन ज़्यादा देते हैं एनालिसिस करने की बजाय। इनको अपने स्टार्टिंग वर्क्स में कोई खास सक्सेस मिली नहीं थी। फिर इस वक्त इनकी जो दोस्त है ग्राहम ग्रीन, उन्होंने इनको एडवाइस दी कि स्टोरीज तो अच्छी लिखते हो लेकिन टाइटल थोड़ा चेंज कर दो, कैची टाइप का बनाओ, जैसे स्वामी एंड फ्रेंड्स।
दोस्तों, इनको ई एम फॉस्टर से भी कंपेयर किया जाता है। इनको बोला जाता है साउथ इंडियन ई एम फॉस्टर। लेकिन इंडियन क्रिटिक्स ने कई मामलों में काफ़ी हद तक इनको क्रिटिसाइज किया, जैसे शशि थरूर ने बोला है कि नारायण के वर्क्स काफ़ी हद तक जेन ऑस्टन से मेल खाते हैं, क्योंकि दोनों ही सोसाइटी के एक छोटे तबके को डील करते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जेन ऑस्टन अपने सब्जेक्ट्स को ऑर्डिनरीनेस से थोड़ा सा ऊपर ले जाती है और नारायण नहीं ले जा पाते। और बाकी के इंडियन क्रिटिक्स ने ये बोला है कि सादा स्टोरीज लिखना अच्छी बात है, लेकिन थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी और थोड़े दूसरे इमोशंस होना भी ज़रूरी है। तो ये नोट करने वाली बात है, एक खास बात थी R.K Narayan में कि वो कभी भी पॉलिटिक्स पर या इंडिया में जो प्रॉब्लम्स चल रही थी उस वक्त, उन पर लिखना खास पसंद नहीं करते थे। जैसे उनके कंटेम्प्रेरी राइटर थे मुल्कराज आनंद, जो डिस्क्रिमिनेशन से बड़ा परेशान थे, वो वैसी चीज़ों पे लिखते थे। राजा राव ने महात्मा गांधी पर लिखा, लेकिन इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, क्योंकि शायद ये अपनी राइटिंग को आर्ट मानते थे और डायरेक्टली अपने रीडर के दिमाग से कनेक्ट करना चाहते थे। आप देख रहे हैं इनकी नॉवेल्स में, जैसे स्वामी एंड फ्रेंड्स में ब्रिटिशर्स का रूल था, लेकिन इनकी कहानियों में कोई खास रिएक्शन देखने को नहीं मिलता उनके खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ। वो बस अपने कैरेक्टर्स की प्राइवेट लाइफ में ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। तो ये सब बात हो गई इनकी लाइफ की। अब बात करते हैं इनके अवार्ड्स की, जो इनको अवार्ड्स मिले हैं। देखिए, इनको सबसे मेजर अवार्ड मिला था साहित्य अकेडमी अवार्ड 1960 में गाइड के लिए, और इनकी उसी बुक पर जो फिल्म बनी थी गाइड, उसके लिए इनको मिला था Filmfare award best story writing के लिए। फिर 1964 में मिलता है इनको पद्म भूषण रिपब्लिक डे पर। फिर 1980 में मिलता है इनको AC Benson medal British Royal Society of Literature की तरफ से। और तो और कई बार इनको लिटरेचर में नोबेल प्राइज के लिए भी नॉमिनेट किया गया, लेकिन कभी ये ऑनर इनको मिला नहीं। और इनकी डेथ से एक साल पहले साल 2000 में इनको इंडिया का second highest civilian honour Padma Vibhushan मिला था। हो सकता है ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल साबित हो दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।